नमस्ते, स्वागत है आपका Stolo में, options trading और paper trading platform. आज हम बात करने वाले हैं पे इन एंड पे आउट्स के बारे में। पे इन एंड पे आउट्स एक ऐसा फीचर है जो आपके आपको मदद करता है ट्रैक रखने में कि आपने कितना पैसा अपने ब्रोकर को दिया है और कितना पैसा आपने अपने ब्रोकर के अकाउंट से अपने अकाउंट में वापस लिया है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जाएंगे टूल्स में। टूल्स में आप सबसे नीचे देख सकते हैं पे इन एंड पे आउट्स, हम इस पर क्लिक करेंगे और जैसा कि आप मेरी पुरानी एंट्रीज कुछ देख सकते हैं, जैसे मैंने 1 जून को यहाँ पे पे इन किया था 25 लाख रुपए अपने ब्रोकर के अकाउंट में। 5 जून की मेरी एंट्री रही प्रॉफिट की, एक मेरी 8 जून की एंट्री रही लॉस की और 23 जून की एंट्री मेरी रही पे आउट की। पर अब हम इसको और कंटिन्यू करना चाहते हैं। आज की तारीख है 29 तारीख, तो मैं बताना चाहता हूँ कि मैंने 27 तारीख को एक ट्रांजैक्शन किया। चलिए हम इसमें ऐड ट्रांजैक्शन में जाते हैं, हमें अगर ट्रांजैक्शन उसको ऐड करना है तो मैंने किया पे इन। मैं लिखना चाहता हूँ कि मैंने पे किया अपने ब्रोकर के अकाउंट को लेट से 20,000 रुपये। तारीख मैं डालना चाहता हूँ 27 और मैं नोट्स डालना चाहता हूँ कि ये मेरे अकाउंट से गया लेट से 5 इयर्स के अकाउंट में, तो मैं इसमें सेव डिटेल कर दूंगा। अब मैं यहाँ पे अपना अगला ट्रांजैक्शन बताना चाहता हूँ कि मैंने यहाँ से एक मैं यहाँ पे प्रॉफिट दिखाना चाहता हूँ कि मेरे को 28 तारीख को कुछ प्रॉफिट हुआ 20,000 रुपये में मुझे हुआ 50% का। So that would be 30,000 rupees total हो जाएगा, बट मेरा प्रॉफिट 10,000 रुपये का ही होगा। तो 10,000 रुपये का मैं प्रॉफिट दिखाना चाहता हूँ मैं 28 तारीख को, और यहाँ पे मैं लिखूँगा कि प्रॉफिट मेड इन nifty, वो यहाँ पे और सेव हो जाएगा। और अब मैं दिखाना चाहता हूँ मेरा पे आउट, तो मैं वहाँ से निकालूंगा 25,000 रुपये। मेरे को 5,000 रुपये वापस अपने अकाउंट में रखना है, तो मैं यहाँ लिखूंगा 25,000। और मैं ये वाला ट्रांजेक्शन बताना चाहता हूँ 29 तारीख का, पे आउट फॉर कोई भी एक रीज़न, जैसे कि हो सकता है कार डाउन पेमेंट। तो ये मेरी सारी एंट्रीज यहाँ पे आ गई मेरे नोट्स के साथ हैं। अब मैं यहाँ पे देख पाऊंगा कि मेरा जो टोटल प्रॉफिट रहा है वो है 35,000 का, मेरा टोटल लॉस 2,000 रुपये का, टोटल पे इन मैंने जितना किया था और मैंने टोटल पे आउट जितना किया था यहाँ पर।
और यहाँ पे मुझे लिस्ट में ये सारी चीज़ें दिख जाएंगी। ये एक ऐसा फीचर है जिसका हर एक ट्रेडर ने यूज़ करना चाहिए ताकि वो समझ सके कि उनका कितना पैसा कहाँ पे जा रहा है, आप कितना प्रॉफिट बना रहे हैं, कितना लॉस बना रहे हैं, ये सब आप यहाँ पे देख के सीख सकते, समझ सकते हैं। और ये समझना एक पॉइंट के बाद इंपॉर्टेंट भी हो जाता है जब आपका जो अकाउंट हो वो बड़ा होने लग जाए। जैसे आप 25 लाख रुपए के ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, आपको 10,000 का कहीं प्रॉफिट हो रहा है, 30,000 का कहीं लॉस हो रहा है, और आपके pay in and pay outs आप अगर ट्रैक नहीं कर पा रहे तो ये एक बहुत अच्छा सा बेसिक फीचर होता है जिसका यूज़ करके आप सभी चीज़ों को ट्रैक कर सकते हैं। अब किसी ने मुझे इस पे सजेशन दिया था कि हम इसको अगर डायरेक्ट अपने ब्रोकर के अकाउंट से कनेक्ट करते हैं और वो उसको डायरेक्टली यहाँ पे देख सके जब भी वो अपने कोई ट्रांजेक्शन बनाए, चाहे वो अपने ब्रोकर को अपने कुछ पैसे दे या ब्रोकर से वापस पे आउट वगैरह ले, वो यहाँ पे आपको डायरेक्ट दिख जाए। तो ये सजेशन मुझे अच्छा लगा। आप कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताइएगा कि आपको किस तरह का फीचर इसमें और पसंद आएगा, और हम लगातार इस पे काम करते रहेंगे ताकि हम हमारे ट्रेडर्स की सहायता कर सकें। और जानकारी के लिए प्लीज़ जाएं Stolo डॉट इन पे। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे।